Hello and welcome back. कैसे हो आप सब? I welcome you all to your channel. So आज की वीडियो का टॉपिक है Booting. Booting किसे कहते हैं हम, प्लस हम करेंगे इसमें types of booting. So let's get started. First of all हम डेफिनेशन देख लेते हैं Booting की, कि Booting होता क्या है। The process of starting a computer, it is a process of starting a computer. ठीक है, जिस प्रोसेस के थ्रू हमारा कंप्यूटर स्टार्ट होता है उसी प्रोसेस को हम Booting बोलते हैं। Booting process में कंप्यूटर की पावर ऑन होने से लेकर ऑपरेटिंग सिस्टम लोड होने तक सब आता है। जब हम कंप्यूटर को ऑन करते हैं तो बहुत सारे ऑटोमेटिक प्रोसेस होते हैं जिसकी वजह से विंडोज़ ऑन होती है आपकी। बेसिकली क्या होता है, जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है ना वो लोड हो रहा होता है और इसी ऑटोमेटिक प्रोसेस को हम Booting कह देते हैं। सो, नीचे आप देख सकते हैं इंग्लिश में, in booting operating system is loaded into computers main memory, या जिसको हम रैम भी बोल सकते हैं। Once the operating system is loaded, it is ready for users to run applications. So booting system में जो जो Booting का प्रोसेस है आपका, उसमें ऑपरेटिंग सिस्टम जो है आपका वो मेन मेमोरी, जो रैम है आपकी मेन मेमोरी में लोड होता है। कहाँ से? हार्ड डिस्क से। अब जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है आ, वो कहीं भी आपका हो सकता है, ठीक है, वो हार्ड डिस्क में भी हो सकता है, हो सकता है आपने किसी सेकेंडरी डिवाइस जैसे कि जैसे कि पेन ड्राइव, उसमें अपना ऑपरेटिंग सिस्टम रखा हो, तो वो फाइंड करेगा और वहाँ से ऑपरेटिंग सिस्टम को उठा के रैम में लोड कर देगा, ठीक है। इसी प्रोसेस को हम कहते हैं Booting. कभी भी देखो, आपने देखा होगा कि जब भी आप अपने कंप्यूटर को ऑन करते हो तो ऐसा नहीं होता कि एकदम से आपको अपनी विंडोज़ दिखनी शुरू हो जाती हैं, कुछ टाइम वो लगाता है, है ना। जैसे आपने कंप्यूटर में ऑन बटन प्रेस करा, पावर का बटन प्रेस करा, तो एक दो मिनट लगते हैं और उसके बाद आपकी मेन जो विंडोज़ है वो आपको दिखती है जिस पे आप काम करते हो। तो वो टाइम क्यों लगता है ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। वो टाइम इसलिए लगता है क्योंकि Booting का प्रोसेस हो रहा होता है आपका। तो इस Booting के प्रोसेस में क्या होता है ये डिस्कस कर लेते हैं हम, ठीक है। देखो, जब भी आपका ना कंप्यूटर, मान लो पहले पावर ऑफ है, तो जब भी आपकी पावर ऑफ होती है ना, तो कंप्यूटर की जो रैम होती है और सीपीयू, ये क्या होते हैं, दोनों ही खाली होते हैं। एक बार आपने पावर को ऑन करा, एक बार आपने जो है पावर दी, इलेक्ट्रिसिटी दी, DC to DC to AC convert हुआ, तो उसके बाद में क्या होता है, जब भी हम कंप्यूटर ऑन करते हैं, पावर देते हैं, तो हमारा सिस्टम क्लॉक ऑन हो जाता है, ठीक है। एक सिस्टम क्लॉक होती है, ये क्लॉक टिक की सीरीज़ होती है जो सीपीयू को स्टार्ट होने के लिए ट्रिगर करती है, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या देखना है, जस्ट अ मिनट, तो ये कुछ क्लॉक टिक की सीरीज़ होती हैं आपकी, जो कि क्या करती है, ट्रिगर करती है सीपीयू को ऑन होने के लिए। एक बार आपका क्या होता है, सीपीयू जैसे ही ऑन हो गया तो ऑन होने के बाद ये रोम में बायोस को चेक करता है। ये होती है आपके, जो आपकी रोम होती है ना, रोम, तो उसमें क्या करेगा, बायोस को चेक करेगा। बायोस की फुल फॉर्म क्या होती है, बेसिक इनपुट आउटपुट सॉफ्टवेयर, या फिर हम इसको बोल सकते हैं बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। ये बायोस आपका मदरबोर्ड पे होता है, ठीक है। क्या होता है प्रोसेस, पावर ऑन हुई, पावर ऑन होने के बाद सीपीयू ऑन हुआ, सीपीयू ऑन हुआ तो वो क्या करेगा, बायोस रोम में जो है वो बायोस को चेक करेगा, चेक करेगा। उसके बाद में क्या होता है कि बायोस को उसने चेक करा और फिर उसके बायोस का एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो जाता है, बायोस एग्जीक्यूट हो जाता है। तो बायोस जो एग्जीक्यूट होता है उसके बाद क्या होता है, देखो बायोस की चिप में ना कुछ प्रोग्राम्स होते हैं जो क्या करते हैं, पोस्ट को एग्जीक्यूट करते हैं। पोस्ट क्या होती है ये अब हम आगे समझते हैं। देखो यहाँ से क्या हुआ, आपका बायोस एग्जीक्यूट हो गया। बायोस का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होता है तो पहला प्रोसेस होता है आपका कौन सा, P O S T. Post का मतलब क्या होता है, let me change the colour. All right, so power on हुई, उसके बाद आपका सीपीयू ऑन हुआ, सीपीयू गया कहाँ पर, आपका रोम में। रोम में उसने बायोस को सर्च करा, बायोस को देखा उसने बायोस है, उसके बाद में बायोस की एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो जाता है। जब बायोस का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होता है तो सबसे पहला प्रोसेस होता है आपका पोस्ट का। पोस्ट का मतलब होता है आपका पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। ये आप लिखो कहीं पर, full form of post is power on self test, ठीक है। पोस्ट क्या करता है आपका, पावर ऑन सेल्फ टेस्ट ये चेक करता है कि बायोस चिप ढंग से काम कर रही है या नहीं, कि जो बायोस की चिप है वो ढंग से काम कर रही है या नहीं। सेकंड काम होता है पोस्ट का कि सीमॉस में जो रैम, रैम है वो उसको चेक करता है कि रैम ढंग से काम कर रही है या नहीं। तीसरा इसका काम होता है सीपीयू को इनिशियलाइज करता है वो सारे काम करने के लिए। चौथा होता है कि जो पेरिफेरल्स हैं ना आपके कंप्यूटर के, या फिर मैं कहूँ सारे इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हैं, हार्डवेयर हैं, वो उन सबको चेक करता है कि सारा का सारा हमारा हार्डवेयर काम कर रहा है या नहीं। इसमें सारे डिवाइसेस चेक होते हैं कि काम कर रहे हैं या नहीं। अगर कोई काम नहीं कर रहा होता तो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं स्टार्ट होगा और एरर मैसेज आपके पास आ जाता है। कभी भी आपने देखा होगा, मान लो आपके कीबोर्ड में कोई कमी है या फिर कीबोर्ड जो है आपका उसमें कोई डिफ़ॉल्ट आ गया है, तो आपके पास एक मैसेज पॉप हो जाता है, है ना, कि बहुत लंबे लंबे मैसेज आ जाते हैं एक ब्लैक स्क्रीन पे और आ जाता है press F one to escape. Alright, तो वो क्यों आता है? किसी ना किसी आपके हार्डवेयर में प्रॉब्लम होती है। तो उस, ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आया कि सारे के सारे हार्डवेयर्स और ये सब चेक होते हैं। जब ये क्या कहते हैं, <clears throat> जब ये सारे हार्डवेयर्स सी इसको बायोस को ओके का साइन दे देते हैं, मतलब कि हाँ हम सही से काम कर रहे हैं, तो उसके बाद में आगे का प्रोसेस स्टार्ट होता है। आगे क्या होता है, उसके बाद हमें ये चेक करना होता है कि हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ना वो कहाँ पर प्रेजेंट है, और वो कौन चेक करता है, वो भी जो ये बायोस है ना वही चेक करता है। ये डिपेंड करता है कि आपने ऑपरेटिंग सिस्टम रखा कहाँ है। फॉर एग्जांपल अगर हार्ड डिस्क में है आपके तो वो हार्ड डिस्क में चेक करेगा, अगर आपके पेन ड्राइव में है तो पेन ड्राइव में चेक करेगा। अब क्या होता है, आपको वहाँ से डिवाइस ड्राइवर्स और ये सब चीज़ें जो होती हैं ना, आपको वहाँ पर मेंशन करना होता है कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम कहाँ पर है। और अगर मान लो मैंने अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को हार्ड ड्राइव में डाला हुआ है तो मैं वहाँ पर सिलेक्ट कर देती हूँ हार्ड ड्राइव, ठीक है। इसी तरीके से ना उधर ऑप्शंस आते हैं आपके पास, जैसे अगर आपने अपना ऑपरेटिंग सिस्टम डाला है और अगर आपने फ्लॉपी डिस्क में या फिर आपने सी डी रोम में डाला हुआ है या फिर आपने पेन ड्राइव में डाला हुआ है, ये चार ऑप्शंस आते हैं जिसमें से आपको सिलेक्ट करना होता है कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम कहाँ पर है। तो हमने एज्यूम कर लिया है अभी कि जो हमने ऑपरेटिंग सिस्टम डाला हुआ है ना वो डाला हुआ है हमने कहाँ पर, इस हार्ड ड्राइव में। ये आपकी हार्ड ड्राइव है, लैपटॉप में ये हार्ड ड्राइव लगी हुई है और अंदर से ये इस तरीके की दिखती है, ठीक है। तो हमने जो अपना ऑपरेटिंग सिस्टम डाला हुआ है ना <clears throat> वो इस हार्ड ड्राइव में डाला हुआ है। अब ये जो बायोस है ना ये चेक करेगा कि जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है वो कहाँ पर है, तो ये ऑटोमेटिकली क्या करेगा, आपका चला जाएगा हार्ड ड्राइव के पास, क्योंकि हार्ड ड्राइव सिलेक्टेड है आपकी, है ना, तो, तो ये चला जाएगा आपका ऑटोमेटिकली हार्ड ड्राइव के पास।
इसने क्या करा सबसे पहले, बायोस ने आ, सारे सिस्टम्स को चेक कर लिया, रैम को चेक कर लिया। दूसरा काम इसने क्या करा, ऑपरेटिंग सिस्टम को ढूँढने निकल गया कहाँ पर, हार्ड ड्राइव के पास। जब ये हार्ड ड्राइव के पास गया तो ऑपरेटिंग सिस्टम को हार्ड डिस्क से रैम में लाने के लिए ना ये काम करता है आपका बूट लोडर। तो क्या मैंने बोला, दोबारा सुनो, ऑपरेटिंग सिस्टम को हार्ड डिस्क से रैम में लाना होता है। मतलब ये जो हार्ड डिस्क है ना, यहाँ से अपने ओएस को उठा के आपको इस रैम के अंदर अपना ऑपरेटिंग सिस्टम को लेके आना होता है। तो क्या ये प्रोसेस इतना इजी होता है कि डायरेक्ट आ जाएगा? नहीं, ये जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम हार्ड डिस्क से रैम में आता है ना, वो आता है आपका बूट लोडर की मदद से। देखो, जहाँ भी हमारा हार्ड डिस्क है वहाँ प्रेजेंट होता है हमारा बूट लोडर। जैसे हमारा हार्ड डिस्क जहाँ भी प्रेजेंट होगी ना, ये वाली हार्ड डिस्क, तो इसी पे ही, इसी के वहाँ पास हमारा बूट लोडर जो है वो प्रेजेंट होता है। बायोस के प्रोग्राम जो होते हैं ना आपके, अब ऐसा तो है नहीं जैसे कि कोई जैसे आदमी भेज दिया हो इसने ये सब करने के लिए, है ना, चेक करने के लिए, या फिर यहाँ पर चेक करने के लिए कि ऑपरेटिंग सिस्टम है या नहीं, कैसे चेक करेगा, ये प्रोग्राम्स होते हैं कुछ, ठीक है। तो बायोस के प्रोग्राम्स ये बूट लोडर को ढूँढने का काम करते हैं। तो क्या होता है उसके बाद, जो आपकी स्टोरेज डिवाइस है ना, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो पेन ड्राइव हो, सीडी रोम हो, आपकी हार्ड ड्राइव हो, तो उसमें ना सबसे पहली जो सबसे ऊपर वाली फाइल होती है ना, वो होती है आपकी एम बी आर. ये आपको याद रखना है। जैसे ये गया ढूँढने हार्ड ड्राइव को, तो वहाँ पर देखेगा हार्ड ड्राइव, तो यहाँ सबसे पहली ना एक फ़ाइल होती है M B R. M B R की फुल फॉर्म आपको याद रखनी है, master boot record, master boot record. तो एम बी आर क्या करता है, एम बी आर के पास ना सारे के सारे रिकॉर्ड्स इंफॉर्मेशन होती है किसकी, हार्ड डिस्क की। मान लो आपके पेन ड्राइव का एम बी आर है तो उसके पास पेन ड्राइव की होगी, सीडी के पास सीडी की होगी। तो अभी ये गया है हार्ड डिस्क में सर्च करने, है ना, तो सबसे पहली जो फाइल होती है ना, जैसे ये हो गया हार्ड डिस्क आपके, सबसे पहली फाइल जो होगी ना ये होगी एम बी आर. इसी एम बी आर के पास इस हार्ड डिस्क की सारी की सारी इंफॉर्मेशन होगी कि इसमें कितनी फाइल्स हैं, कितने पार्टीशन हो रखे हैं, मतलब E drive, A drive, E drive हो गया, सी ड्राइव हो गया, डी ड्राइव हो गया, तो कितने पार्टीशंस हैं ना, ये सब इसके पास होता है इंफॉर्मेशन एम बी आर के पास। एम बी आर मतलब मास्टर बूट रिकॉर्ड। इसी के पास ये सारी इंफॉर्मेशन होती है कि जो आपकी इसमें फाइल्स हैं वो कहाँ कहाँ पर हैं, फाइल्स जो हैं आपकी किस लोकेशन पे हैं, कितनी फाइल्स हैं, कितना डाटा है, कहाँ स्टोर्ड है, ठीक है, तो कौन सी फाइल कहाँ स्टोर्ड है, कितनी फाइल्स हैं, ये सारा रिकॉर्ड रखता है आपका एम बी आर.
एमबीआर में ही जो है ना वो इंफॉर्मेशन प्रेजेंट होती है कि आपका बूट लोडर कहाँ पर प्रेजेंट है। अब मैंने आपको क्या कहा था कि बूट लोडर आपकी मदद करता है ऑपरेटिंग सिस्टम को हार्ड डिस्क से रैम में लाने में, है ना। तो जो ये बूट लोडर है इसकी इंफॉर्मेशन बायोस को कहाँ से मिलेगी? इसकी इंफॉर्मेशन मिलेगी बायोस को जब वो एमबीआर के पास आ जाएंगे ना, जब वो एमबीआर के पास आएंगे, एमबीआर उनको इन्फॉर्मेशन देगा कि जो है आपके बूट लोडर यहाँ पर प्रेजेंट है। वो प्रोग्राम जाएंगे वहाँ पर एमबीआर के पास, देखेंगे अच्छा हमारा बूट लोडर यहाँ प्रेजेंट है, वो बूट लोडर को उठा के कहाँ ले जाएंगे आपके रैम में। बूट लोडर गया रैम में। उसके बाद में क्या होगा आपका, ये बूट लोडर ऑपरेटिंग सिस्टम को उठा के कहाँ ले आएगा, रैम में। हुआ क्या इसमें, हार्ड डिस्क से ऑपरेटिंग सिस्टम आ गया आपका आर ए एम, जो कि प्राइमरी मेमोरी है आपकी, रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसी प्रोसेस को जिसमें ये आपके बूट लोडर ने ऑपरेटिंग सिस्टम को उठा के एक जगह से दूसरी जगह रैम में पहुंचाया है, उससे ही हम बोलते हैं Booting. अब ये जो Booting है आपकी, इसमें ये जो सारा प्रोसेस होता है ना, ये एक दो मिनट का, ये इसीलिए होता है क्योंकि ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो ना सामने, ये सारा प्रोसेस हो रहा होता है आपका Booting के टाइम पे, तो इसीलिए थोड़ा सा टाइम आपको लग जाता है। अब <clears throat> इसको मैं डिलीट करती हूँ। तो होता क्या है बेसिकली, पहले क्या होगा, पावर ऑन हुई, सीपीयू ऑन हुआ, बायोस का एग्जीक्यूशन हुआ। एग्जीक्यूशन में वो सबसे पहले डिवाइसेस को चेक करेगा, किस चीज़ के थ्रू, पोस्ट के through, power on self test के थ्रू। जब सारे के सारे डिवाइसेस और सब जगह से एक एक्नॉलेजमेंट आ जाएगी, यस हम ठीक हैं, तो आगे वो काम करेगा। सीमॉस रैम को चेक करेगा, सीपीयू जो है उसको इनिशियलाइज कर देगा, ठीक है। तो ये सारे काम करता है आपका बायोस। तो पहला प्रोसेस हो गया आपका पोस्ट। उसके बाद क्या होता है, वो ढूंढता है क्या कि आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो कहाँ पर स्टोर्ड है। तो वो हमने बाय डिफ़ॉल्ट हमने हार्ड डिस्क में स्टोर कर रखा था, वो वहाँ से इंफॉर्मेशन फेच कर लेगा कि हाँ भाई हम आपका हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम हार्ड डिस्क में है। वो हार्ड डिस्क में जाएगा तो सबसे पहले होगा M B R load. M B R क्या हो जाएगा, सबसे पहले हो जाएगा लोड। एम बी आर की फुल फॉर्म क्या है, master boot record. Master boot record सारी इंफॉर्मेशन रखता है, वो इंफॉर्मेशन रखता है कि भाई हार्ड डिस्क में बूट लोडर कहाँ पर प्रेजेंट है, तो वो एम बी आर उसको बता देगा कि आपका बूट लोडर कहाँ पर है। सेकंड प्रोसेस क्या होता है आपका, जो आपका बूट लोडर है ये क्या हो जाता है, रैम में लोड हो जाता है, ठीक है। और फिर क्या होगा, जब बूट लोडर क्या काम करता है, आपका ऑपरेटिंग सिस्टम को रैम में लोड कराने का काम करता है। तो बूट लोडर क्या करेगा, फिर ओएस को लोड कर देगा कहाँ पर, आपके रैम में। क्या आपको समझ में आ गया अब प्रोसेस क्या होता है Booting का? तो I hope समझ आया होगा। सो, अब चलते हैं आगे हम। सो, ये वही है आपका प्रोसेस समझाने के लिए बनाया था मैंने, बट मैंने वहीं से आपको समझा दिया है। फिर आपके दो तरीके की Booting होती है। पहली Booting होती है कोल्ड Booting और दूसरी Booting होती है वार्म Booting, ठीक है। कोल्ड Booting क्या होती है आपकी, a Booting, a cold Booting is also known as hard Booting. Cold Booting को हम हार्ड Booting भी बोलते हैं। देखो, cold Booting is also known as hard Booting. The process when we first start the computer, इसे कहते हैं जिस जब हम पहली बार कंप्यूटर को स्टार्ट कर रहे होते हैं ना, उसी प्रोसेस को हम बोलते हैं कोल्ड Booting. आ, क्या होता है, when a computer is started from its initial stage by pressing the power button, it is known as cold boot. The instructions are read from ROM and the operating system is loaded in the main memory. इसमें क्या होता है आपका कोल्ड Booting में कि हम जो होता है ना हमारा सिस्टम, वो शुरू से स्टार्ट करते हैं, मतलब पावर बटन को दबाएँगे, पावर बटन दबा, सीपीयू क्लॉक टिक्स की हेल्प से जो है सीपीयू आपका चला, सीपीयू चला, फिर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम लोड हुआ आपके उसमें, है ना, वो उस प्रोसेस के थ्रू, तो शुरू से सारा प्रोसेस स्टार्ट होता है। तो इसी को तो हम बोल देते हैं हार्ड Booting, कोल्ड Booting को। सेकंड है आपका वार्म Booting. जब आप अपना उसको रीस्टार्ट करते हो ना, मान लो आपका कोई प्रोग्राम नहीं चल रहा या हैंग हो रहा है बार बार, तो आप क्या करते हो, कंप्यूटर को बंद करने की बजाय ना रीस्टार्ट करते हो। तो उसी रीस्टार्ट के प्रोसेस को ना हम बोल देते हैं वार्म Booting. वार्म Booting को हम और क्या बोलते हैं, वार्म Booting को हम सॉफ्ट Booting भी बोलते हैं। It refers to the process of start restarting a computer system without completely shutting down the power. हम इसमें कंप्यूटर को रीस्टार्ट करते हैं आपकी पावर को शट डाउन करे बगैर, ठीक है। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं वार्म Booting. थर्ड पॉइंट देखो इसका, It involves restarting the operating system and reloading all the necessary software components, but it does not involve turning off the power of computer. इसमें हम क्या करते हैं, पावर सप्लाई को इंटरप्ट नहीं करते, पावर सप्लाई को बंद नहीं करते, हम सिर्फ क्या करते हैं, उसको रीलोड करा देते हैं, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम को क्या करते हैं, रीस्टार्ट करा देते हैं और reload necessary component, software components को हम रीलोड करा देते हैं। बट कोल्ड Booting में हम पावर ऑफ करते हैं और दोबारा से उसको चलाते हैं, ठीक है। ये दो बेसिक डिफरेंस होते हैं वार्म और कोल्ड Booting में। अब कोल्ड Booting ज़्यादा अच्छी है क्यों, मतलब कुछ एडवांटेज भी हैं और कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं। कोल्ड Booting के एडवांटेजेस आप आपको ये हो जाएंगे कि आपका सारा का सारा सिस्टम सॉफ्टवेयर जो है, सारा का सारा सिस्टम हार्डवेयर जो हैं वो चेक हो जाते हैं, है ना। ले इसमें ड्रॉबैक ये हो जाएगा कि टाइम ज़्यादा लगता है कोल्ड Booting में। वार्म Booting में ये है कि आपके सारे कंपोनेंट्स चेक नहीं होते, तो फॉल्ट आएगा भी तो आपको पता नहीं चलेगा कहाँ हो रहा है। बस दूसरा इसका एडवांटेज ये है कि भाई फास्ट प्रोसेस है, थोड़ा सा प्रोसेस फास्ट है। अब रीस्टार्ट करना और बंद करके स्टार्ट करने में फ़र्क तो है ना, रीस्टार्ट जल्दी हो जाता है आपका, तो वो टाइम नहीं लगाता इतना। तो इसलिए ये था आपका कोल्ड और वार्म Booting के बीच में डिफरेंस। सो I hope समझ में आया होगा। चलो अब नेक्स्ट वीडियो का वेट करना, नेक्स्ट वीडियो में आगे सिलेबस कवर करेंगे।